Hello Friends, मैं आज आपको 2004 की 3 Iron ये एक romantic Korean movie explain करने वाला हूँ इस movie की IMDB rating 8 है और इतनी अच्छी rating ये movie dissolve भी करती है एक शादी शुदा औरत के साथ अलग type के affair की एक story है इस movie में जो भी main characters है इनका कोई भी dialogue नहीं है पर cinematography इतनी अच्छी है कि आपको जो भी इन characters को लग रहा है ये बताया जाता है इस movie में जो main characters है ये गभी भी बोलते नहीं पर इनके जो dialogue से है ये उनके emotions से कनवे हो जाते है बहुती कम dialogue और बहुती अच्छी cinematography इस movie में हमें दिखाई जाती है इस movie में जो भी सेन है इन सब के symbolic मिलिंग के साथ मैं आपको इस movie का explain करूँगा तो चलिए शुरू करते है movie स्टार्ट होती है और हमें हमारा main character के दिखाई गया है ये एक बहुती शान सिटी में हमें दिखाई गया है बहुती कम लोग यहां रहते हैं बहुती कम traffic वेगरा होती है यह हमें अलग-अलग दोर पर जाकर अपने pomplets लगाता हो दिखता है ये hotels के pomplets होते हैं पूरे neighborhood में गुमता है और एक नए society में आचाता है उसने इस society में pomplets लगाये थे और अब वो हर डोर को चेक करा है इसका actual में एक plan होता है यह हर जगा जाता है और वहाँ अपने pomplets लगा कराता है जिस घर पे उसने अपने pomplets लगाया है उसका owner अगर उस घर में होगा तो वो यह निकाल कर रग देगा अगर यह pomplet नहीं निकला होगा इसका मतलब एक घर पर कोई नहीं है घर का owner कहीं बाहर गया है केको फिर यह पता चलता है तो वो घर में घुश जाता है हमें आप यही दिखता है वो एक building में आ चुका होता है वहाँ फिर डोर देखता है जहाँ पर उसका pomplet अभी भी ठीटका हुआ होता है फिर वो डोर ओपन कर लेता है उसके पास डोर ओपन करने के लिए बहुत सारे tools विगरा भी होते है घर में अंदर जाता है तो एक phone machine भी चेक करता है वहाँ पर message होता है कि हम family vacation बाप बाहर गये है ये घर की family का message होता है ये घर में हमें shower लेते होए दिखता है वहाँ खाना बगाता है वहाँ बहुत सारे चीज़े करता है और अगर इस घर में कुछ टूटा फुटा होगा तो ये भी repair कर देता है जिस घर में वो जाता है अपने camera के साथ वहाँ एक photo ले लेता है जिस घर में भी वो जाता है उस घर में लोग जीस तरह से रह रहे थे यानि कि जो भी काम वो कर रहे थे ये सब काम वो करता है अब मैं आपको इस character के बारे में और भी बतातू ये एक free solo होता है जहाँ इसे जाना होता है वहाँ वो चला जाता है अलग-अलग शेहरों में गुमता है और यही trick वो करता रहता है जिस घर में कोई लोग नहीं रह रहे उस घर में जाता है उनकी lifestyle जीता है ये वहाँ से कुछ भी चोरी वेगरा नहीं करता एक की life में अलग-अलग जीज़े experience करकर इसे रहना होता है जो गोर वो experience कर चुका है इसके एक memory वो फोटोज में लेता है अब next scene में हमें दिखता है कि जिस घर में के रह रहा था वहाँ की family फिर सी घर आ जाती है इस family में mother, father और son होते है यहाँ mother ज़रा नाराज होती है वो vacation पर जाकर आई है पर फिर भी उसे वो vacation अच्छी नहीं लगी थी इस family जो चोटा बच्चा जोता है वो अपनी खिलोनों की gain लेकर आता है यह पहले तूट गई थी पर अब के नहीं इस repair कर दिया है वो अपनी mother पर point करता है वो इसकी mother frustrated होती है तो केदी की चला दो और यह चला भी देता है यही सीन खतम हो जाता है नेक सीन में फिर से नये neighborhood में हमें केदी दिखता है यह बहुत ही अच्छा neighborhood होता है और बहुत ही बड़ा यह घर होता है इस घर में वो आ जाता है घर में आने के बाद देखता है कि यहाँ कोई है या नहीं और वहाँ एक औरत होती है जिसे वो spot नहीं कर पाता वो बहुत ही चुपचाब वहाँ बेटी हुई होती है इसके face पर किसी के मारने की निशान भी होती है यह डर कर वहाँ छुपकर एक कोने में बेटी हुई होती है फिर answering machine पर call आता है या इस औरत का husband जोता है वो answering machine पर message पेचता है वो उसे पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो उसे हरी गर कर phone वीकप करने के लिए बोल रहा होता है उसे sorry भी कहता है वो कहता है मैंने तुमारे लिए बहुत कुछ किया है फिर भी तुम unsatisfied हो वो गुसा होकर उसे phone वीकप करने के लिए बोलता है यह घर में ही चुपरे लेती है यह फिर से अपना सब जो routine होता है वो करने लग जाता है उस घर में कपड़े दोता है अगर उस घर में कुछ टुटा फुटा होगा तो रिपेर करता है यह औरत अब केज जो भी सब कर रहा है यह देख रही होती है और वो कुछ भी आवाज नहीं करती और सिब आवजर करती रहती है इसका नाम हम क्रीम रखेंगे केज होता है वो घर के काम करकर बहुत ही सैडिसफाइड उसे महसूस होता है कि हमें एक प्लान को वाटर करते हो दिखता है नेक सिर में हमें क्रीम दिखाए गई है और उसके पास एक पेंटिंग होती है और वो भी इसी प्लान की होती है यह प्लान क्रीम को रिप्रेजेंट करता है और के अब उसे वाटर कर रहा है क्रीम पूरी तरह से मुर्जा चुकी है पर अब इसके लाइफ को वो फिर से जिन्दा करेगा केक यह खौपी होती है जिसमें वामेशा गोल्फ खेलता है यह जो घर होता है इस घर में क्रीम के बहुत सारे फोटोज होते है क्रीम पहले मॉडलिंग करती थी कि जब इस घर में एक वेटिंग मशिन पर खड़ा होता है तो एक काम नहीं कर रही होती क्रीम के लाइफ का बैलंस रिपेजन करती है जब रात होती है और केस होया होता है तभी क्रीम दर्वाज खोलती है कि यह देखकर डर जाता है तभी फोन पर और एक मैसेज आता है इस मैसेज में उसका पती बोलता है कि अभी गभी फोन पीक अप करो फिर से इसी घर में आ जाता है वो देखता है कि क्रीम शौर में है और वो रो रही है वो फिर उसे चीर अप करने के लिए थोड़ा सा म्यूजिक लगाता है थोड़ी दिर में क्रीम का हस्बन भी वहा जाता है सब दर्वाजे खुले होते हैं तो इसके लिए उसे डाटता है, उसे पोच्छता है कि तुम फोन क्यों नहीं आंसर कर रही थी, वो अपने बिजनेस ट्रीप पर कुछ काम नहीं कर पाता, तो इसका भी ब्लेन वो क्रीम पर ही करता है, क्रीम को बोलता है कि मैंने तुमें कहा था, कि तुम्हें ऐसे कपड़ी नहीं पहनने है, उसे क्या पहनना चाहिए, क्या नहीं, इसके लिए भी उसे इरिस्टिक करता है, वो कहता है कि मैं कहता हूँ वो तुम क्यों नहीं करती तुम्हें कहा लगता है कि मैं तुम्हें तकलीफ दूँगा उसके पास फिर वो बैठता है वो से जबरदसी करने कोशिश करता है कैसे देखानी जाता और कि फिर इस घर के गार्डन में आ जाता है वह अपना गोल्फ का सामान लेता है और गोल्फ की प्रैक्टिस करने लग जाता है क्रीम का हजबन जब यह देखता है तो वो गुस्ता हो जाता है वो फिर पुलिस को कॉल कर देता है उसे रिपोर्ट कर रहा होता है और फिर वो गार्डन में भी आ जाता है गुल्फ के सब बॉल्स पड़े होते हैं कि अपना निशाना अब बदल लेता है क्रीम के हाजबन पर हो निशाना लगाता है और उसे बहुत बुरी तरह के से इंचोर कर देता है क्रीम का हाजबन अब ग्राउन पर गिर जाता है यह जो घर है इसमें क्रीम के बहुत सारे मॉडलिंग की फोटोज है एक शॉट में हमें दिखाएगा है कि यह क्रीम के मॉडलिंग के फोटो के साथ होता है और क्रीम है दिख रही होती है इसका मतलब अब जो है वो के फ्री है वार क्रीम वैसे पहली थी, मॉडल की तरह थी, वो तब फ्रीज थी जब वो फोटोस निकाल रही थी अब वो के को देखकर वैसा ही फिर से फिल करना चाती है इस शौट से यह उन्होंने रिप्रिजेंट किया था और अब हमें दिखता है कि क्रीम अब के के साथ पाइक पर उसके चली जाती है वो अब उसके हस्बन के साथ ने रहना चाती के का जो भी रूटिन है, उस रूटिन में वो घुल में जाती है वो उसके साथ अलग-अलग नेवरोर्ज में जाकर पॉम प्लेट चिपका दिये और उसके साथ ही रहती है नेकसिन में हमें दिखता है कि के उसकी गोल क्यूट प्रेक्टिस कर रहा हता है वो एक garden में खेल रहा होता है पर वो ball कही जाये ना इसलिए उसने उस ball को बान दिया होता है यह जब वो खेल रहा होता है तो ball के सामने cream आ जाती है के अपनी खेलने की direction चेंज करता है पर उसी direction में फिर से cream आ जाती है के फिर अपना खेलना ही बन कर देता है यह represent करता है कि जो life है जैसे तरह से वो जीता है उसके बीच में अगर cream आगे फिर वो violence की तरफ नहीं मुड़ने वाला अब next girl में कीमार के आ जाते हैं यह जो घर होता है एक photographer का घर होता है यहाँ cream का photo भी होता है जैसे हमने देखा था कि कि गर अलग अलग घरों में जाकर बहागी चीज़े वहाँ चीज़ेंगे रिपैर करता है यहाँ भी वही वह कर रहा होता है execution जब उसके photo को दिखती है तो उसके फोटो को निकाल लेती है उसके फोटो को निकाल कर वो फिर से फ्रेम में लगाती है पर इस पार उसने वो कट करकर लगाया होता है अनसौल पजल की तरह अलग अलग जगा पर ये फोटो कट करकर उसने लगाया होता है ये photo represent करता है कि जैसे हम cream को देखते है वैसी वो नहीं है इसमें बहुत सारे layers से वो एक human being है जिस तरह से human beings complicated होते है उसी तरह से वो भी है उसके husband ने उसे कहा था कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है पर फिर भी तुम ऐसा क्यों करती हो इतनी simple सब को चीज़े नहीं होती आदमी के अलग-अलग emotion होते और आपको सब चीज़ों को जान लेना चाहिए उसके husband का सिर्फ उसके लिए सब चीज़े करना यह सब vision नहीं है Nixon में हमें cake खाना पकाते हो दिखता है बहुत सारा खाना वो cream के लिए बनाता है यह सब खाना वो उसे दे देता है यहाँ उसके लिए बहुत ही care कर रहा है यह हमें दिखता है और फिर से जैसे मैंने आपको बताया था यह cream एक plant को represent करती है उसी plant को के फिर से water कर रहा होता है थोड़ी दर में घर के बाहर photograph की जो girlfriend होती है वो आ जाती है कोई door open नहीं करता तो वो चली भी जाती है पर अब care cream यहाँ नहीं रह सकते कि जिस तरह से हर घर में photo लेता है उसी तरह से वो photo ले रहा होता है पर cream भी इस photo में आ जाती है उसके life का अब वो part बन चुकी है यह scene represent करता है हमें फिर से एक नए घर में वो दिखाए गए है या एक boxer का घर होता है इस घर में वो जाते है drink वेगरा करते है music चलाते है enjoy कर रहे होते है जब रात होती है तो वे दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है इस घर में जो boxer रह रहा था वो honeymoon पर गया था पर फिर से के अपनी goal practice करने लग जाता है इस बार वो जब goal practice कर रहा होता है उसका ball restricted नहीं रहता वो ball बहुत ही दूर चला जाता है वो इसके वज़े से एक आदमी का accident हो जाता है जिस car में accident हुआ होता है वो एक लड़की होती है जो बहुत ही injured हो चुकी होती है केको ये देखकर बहुत ही बुरा लगता है वो रोने लग जाता है ये से न रिप्रेजेंट करता है कि केको लगता है कि वो सब control कर बारा है पर life में कुछ चीज़े आपके हाथ में नहीं होती control कर बाना रात में दोनों फिर से नए घर पर आ जाते है जब सुपह होती है फिर से अपना routine स्टार्ट करते थे इस बार नए घर वो ढूंडते है जब वो building में आते है और घर खोलते है तो इसे smell आ रही होती है जब ये चेक करते है तो वहाँ एक आदमी मरा पड़ा होता है कि यहाँ से निकल जाने वाला होता है पर क्रीम यही रुकती है यह आदमी अपने मुझे को खुन आकर मर गया होता है तो यह सब खुन वेगरा यह सब साप करते है कि कॉल करकर देखता है इस आदमी के सन को यह call लगता है पर यह कुछ भी नहीं बोलता जब यह दोनों इस घर में खाना खा रहे होते हैं तो थोड़ी देर बात इस आदमी का सन और उसके डॉटर इन लोग आ जाते हैं वो चेक करता है कि उसके फादर का है वो उसके फादर उसे कही भी नहीं मिलते वो इन दोनों को फिर घर में रुखने के लिए बोलता है और पुलिस को कॉल कर देता है पुलिस फिर हमें के और क्रिम को इन्वेस्टिकेट करते हुए दिखती है के का कैमेरा उनके पास होता है वो फिगर आउट गरता है यह बहुत सारे घरों में रहा है क्रीम में से यह ऐसा उसके हस्बन ने रिपोर्ट किया होता है यह पुलिस फिर उसके हस्बन को कॉल कर देते है यह पुलिस ओफिसर जब के को धमगाता है तब कि उस old man की location दे देता है actual में के ने इस old man को एक proper burial दिया होता है उसके घर के पास ही एक पेड़ की नीचे उसे गार देता है तो ये चेक करने के लिए जो आदमी जाता है वो officer के पास आकर उसे कहता है इसे बहुत ही अच्छी तरह के इससे गारा गया था उस old man का इसने इतना खयाल किया था कि ये उसका actual mission हो क्रीम का पती उसे अपने घर लेकर आता है उसे कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ तुम जब चली गई थी तो मुझे सोचने में वक्त मिला था मैं अब बदल चुका हो तुम जब गई थी तुमारे parents को मैंने बहुत सारे पैसे बेज़े है वो से अशुर करता है कि मैं आपसे अच्छे से रहूँगा मैं तुमें कभी भी हट नहीं करूँगा क्रीम अभी भी उससे response नहीं दे थी करीम का पदी अब चेर जाता है और डिरिक्टिव को कॉल करता है इस डिरिक्टिव को वो पैसे देता है और के को एक सुमकसान जगा वो लेकर आते है के नहीं करीम के पदी को गोल्फ बॉल से मारा था अब यही उसका पदी के के साथ कर रहा है थोड़ी देर बाद के को बजाने के लिए पुलिस ओफिसर आ जाते है तो के उस पुलिस ओफिसर पर ही जपक जाता है अब हमें के डायरेक्ली प्रिजन में दिखाय गया है उसके जो इन्मेंट्स होते हैं उनके सामने वो इमेजनरी गोल्फ खेल रहा है ऐसा प्रिटेंड करता है इसमें से एक इन्मेंट उसका इमेजनरी गोल्फ टॉल है यह चीन लेता है इसी वज़े से इन दोनों में फाइट हो जाती है और सुलिटरी में के को रख दिया जाता है जब के को चेक करने के लिए वहां कार्ड आता है तो के चुप जाता है उसे वो प्रिटेंड कर रहा होता है कि वो वहाँ एक्जिस्ट नहीं करता कार्ड को अंदर आना पड़ता है उस पर चीड गया होता है तो उसे बहुत मारता है आत्मे करीम का husband उसके पास आजाता है वो कहता है कि मैं सोच रहा था उसे पूछता है कि मैंने क्या गलत किया है करीम कुछ भी बोलने रही होती है वो के के साथ रहे रही थी उस पर भी वो नाराज होता है उसे फिर वो slap कर देता है क्रीम भी इस पार रुकती नहीं और वो उसको भी मारती है क्रीम की केर करने वाला कोई नहीं था के ने उसकी केर की थी और अब उसे फिर से अच्छा लगने लगा है वो उस पर अत्याचार नहीं होने दे रही वो उसे मारती है कि फिर से उसने जो गार्ड को जलावा दिया था वो ही देता है गार्ड अंदर आता है और उसे बहुत मारता है नेक्स जिंग क्रीम घर पर होती है तो उसे जो भी कपड़े अच्छे लगते है वो पहनती है बाहर जाती है और पहले जो एक घर में वो गई थी उसे पुछते है कि ये कौन है या आदमी कहता है कि मुझे नहीं पता उसे जाकर उठाने वाली होती है पर ये आदमी कहता है कि थोड़ी देर इसे सोने दो क्रीम जब अपनी नीन से जाकती है तो वो डारेक्टी चलने लग जाती है फिर से अपने घर आ जाती है क्रीम जो के के साथ महसुस कर रही थी उसे फिर से एक बार महसुस करना था क्रीम का पदी घर पर होता है उसे पूछता है कि तुम कहा गई थी मैं तुमें कही भी जाने के लिए मना किया था क्रीम उसे कुछ भी नहीं बोलती के फिर से अपनी इसCEL में छुप जाता है इस बार कार्ण जब उससे देखने के लिए आता है तो कार्ण के पीछे हो छिप जाता है कार्ण फिर उसकी shadow देख लेता है वो उससे बहुत इमारता है कार्ण उसे कहता है कि तुमारी shadow को तुम नहीं control कर सकते इस cell में कि हमें meditate करता हो दिखता है वो एक fist बनाता है और अब इस fist को open करता है और fist open करने के बाद हमें इसमें एक आग दिखती है ये represent करता है कि कि जिस तरह से रह रहा था इसमें वो confined था पर अब उसे सब कुछ दिख रहा है उसे सब कुछ knowledge आ चुका है क्रीम खीडकी से बाहर देख रही होती है तो उसका पदी उसके पास आता है उसे कहता है कि तुम उसके लिए wait कर रही हो कब prison से बाहर निकलेगा उसकी तुम रहा देख रही हो अब क्रीम का पदी उसे कहता है कि हम move out कर लेंगे वो घर sale करने वाले agent को call करता है वक्रीम उससे उसका मोबाइल छीन लेती है केको चेक करने के लिए इस बार जब गाड आता है तो उससे कही भी देख नहीं पाता कि अब इस जेल से escape कर चुका है जो पुलिस ओफिसर केको investigate कर रहा था उसके पास हो आता है और उससे बहुत मारता है के कहा है इसे वो figure out नहीं कर पाता और मार खाता है के हमें भी इस scene में कही भी नहीं दीखता इसका मदलब है के अब invisible चुका है इसका मदलब क्या है यह मैं आपको movie के end में बताऊंगा हमें boxer का घर फिर दिखाये गया है boxer और उसकी जो wife होती है इन दोनों में जगड़ा चल रहा होता है boxer की wife को लग रहा होता है कि boxer का affair हो रहा है या फिर उसे कोई घर पर है ऐसा महसूस होता है वो पूरे घर में चानत है और वहाँ कोई भी नहीं होता इस boxer ने अपना poster घर में लगा होता है जब वो इस poster को देखता है तो उसकी आख वहाँ से missing होती है इसका मतलब है कि किसी लोग को भी अपने आपको देखने नहीं दे रहा अगर लोग उसे देखेंगे नहीं तो उसे हट भी नहीं कर पाएंगे जिस घर में क्रीम आकर सोकर चली गई थी उसे घर में के भी आया था यहाँ जो आ रहे दे थी उसे लगता है कि यहाँ कोई है पर वो इससे explain नहीं कर पाती क्रीम जिस कुशन पर सोई थी उसी कुशन पर सोकर वो चला जाता है इसके बाद हमें दिखता है कि वो फोटोग्राफर के अपाटमेंट में आ जाता है फोटोग्राफर भी गोल्फ की प्रैक्टिस कर रहाता है इस फोटोग्राफर को अब लगता है कि उसके फैट में कोई definitely है वो अलग-अलग जगा पर अपनी बैट मारता है पर वहाँ कोई भी नहीं होता वो फिर अपनी गल्फरेंट को कॉल करता है वो उसे घर में आने के लिए बोलता है वो जब घर पर आती है तो वे दोनों intimate होने के कोशिश करते है तब ही उन्हें लगता है कि इस घर में के है हम देखते हैं कि क्रीम की जो फोटो थी वो सही से लग चुकी थी पर अब फिर से के उसे अलग-अलग जगा पर लगा देता है क्रीम जैसा उसके फोटो का चाहती है उसी तरह से उसे एड़्यस कर देता है फोटोग्राफर और उसकी girlfriend जब देखती है तो वहाँ से photo missing होती है यह दोनों फिर बहुत ही डर जाते है क्रीम के पदी को call आ जाता है और उसे पता चल जाता है कि कि अब जेल से फरार हो चुके आए जब रात होती है तो क्रीम के पदी को भी लगता है कि उसके घर में कोई है वो भी अपनी golf bat लेता है और हवा में मारने लग जाता है उसे वो कही भी नहीं मिलता वो जब bed में सोने के लिए आता है तो वो क्रीम से कहता है कि वो अब यहाँ आ सकता है जब midnight होती है तब क्रीम उठती है और घहम में के को ढूणने लग जाती है वो जब एक mirror के पास आती है तो उसे वहाँ के दिखता है उसका husband भी उसके पास आ जाता है पर उसे के कही भी नहीं दिखता क्रीम को पता है कि के को अब कोई भी देख नहीं पा रहा तो अपनी पती को फिर से I love you कह देती है उसका पती खोश हो जाता है और उसे हग करता है उसके पती ने जब उसे हग क्या होता है तो पीछे से के और क्रीम दोनों किस कर रहे है ऐसा हमें दिखता है इस फ्रेम का मतलब है कि इसी घर में अब ये तीनों रहने वाले है के को कोई देख नहीं पा रहा तो यहां आसानी से वो रह सकते है अगले दिन क्रीम बहुत सारा बेकफास्ट बनाती है उसका पती बहुत ही खोश हो जाता है वो जादा ही मुस्कर आ रहे होती है उसका पती उसे कम मुस्कर आने के लिए और बेकफास्ट करने के लिए बोलता है उसका हजबन विर्खोश होकर काम के लिए निकल जाता है के और क्रीम एक दुनों को किस करते है और इसके बाद एक ही वेट स्केल पर हमें दिखाय कए है जैसा हमने मुवी के फर्स में देखा था कि उसके घर में जो वेटिंग मशीन थी उसको वो रिपेर कर रहा था गेम के जो लाइफ का बैलन्स है वो रिपेर करना चाता था पर इस बार वो यह कर चुका है मुवी कदम होती है और स्क्रीन पर एक मैसेज आता है इस मैसेज में कहा जाता है कि आप ड्रीम में रह रहे हो या रेयालिटी में यह डिफ्रेंशेट कर पाना बहुत ही डिफिकल्ट है यह यह movie कदम हो जाती है पर के के साथ क्या हुआ था यह आपको आप मैं explain करूँगा डायरेक्टर ने जिस तरह से यह story बताई है इसके अलग-अलग interpretations आप कर सकते हो हमें के meditation करता हो दिखा है और कैसे invisible होना है इसके practice को कर रहा होता है अगर हम देखे तो इसने यह art अब master कर लिया है वो guard को जलावा देकर jail से भी भाग जाता है और invisible पूरा हो जाता है इसका second explanation है कि जब के guards को जलावा दे रहा था हमेशा वो छिपता रहता था जब guard ने उसे बहुत मारा था वो सचमुच में वहां मर चुका था अब जिस guard ने उसे मारा था यह trouble में आ सकते है तो इसलिए इनने एक cover up story की थी उनने कहा था कि के jail से फरार हो चुका है यह जो भी सब हो रहा था यह के की soul कर रही थी इस movie का जो third explanation है वो हम cream के perspective से देख सकते है movie के last में एक line आई थी और उसमें कहा गया था कि dream में हम जी रहे है या reality में हमें पता नहीं है यह बहुत ही hard गया ना हम फिर इसका integrate कर सकते है हम life में जो भी सब चीज़े dream करती है वो कभी कभी reality में भी आ जाती है Einstein ने भी अपने quote में कहा था कि आप जिस तरह से इस world को देखते हो उसी तरह से world बन जाता है इसका मदलब है cream यह सब imagine करी है उसे लग रहा है कि prison से वो escape हो उसके मन में वो fix कर ले थी है कि के हमेशा उसके साथे रह रह रहा है और अपने life का balance वो करना चाती है इसलिए वो फिर से अपनी पती के साथ अमेंड्ज जो होती है वो सही कर लेती है इसी तरह से अलग-अलग explanation के साथ यह movie हमें छोड़ कर चली जाती है बहुत ही अलग तरह की यह story थी आपको यह movie कैसी लगी प्लीज मुझे comment session में बताना आपको अगर कुछ movie suggestion हो फुपी आप वहाँ बता सकते है अगर आपको यह video अच्छा लगा है तो प्लीज इस video को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेटकर आता रहता हूँ तो इसलिए आप subscribe भी कर दीजेगा bell notification icon में दबा दीजिए यानि कि आपको सब movies मिलती रहे है हम फिर से मिलेंगे नए explanation की साथ तब तक के लिए thank you और अपने आपका आप खैल रखिये